दोस्तो एक कहानी है एक ऐसी लड़की की जिसके पती का कमर से नीचे का पूरा हिस्सा पेरलाइस हो जाता है जिसकी वजह से उसका पती उसकी फिजिकल जरूरतों को पूरा नहीं कर पाता इसलिए वो लड़की अपने ही नोकर से अपनी जरूरतों को पूरा करती है मुवी शुरू होते ही हम कुछ लोगों को काम करते हुए देखते हैं जहां एक बहुत बड़ा धमाका हो जाता है और कुछ लोग गायल हो जाते हैं वहाँ पर एक आदमी मर जाता है और उस आदमी को उसके परिवार तक पहुचाया जाता है उसके बाद सीन सिप्ट होता है और हम एक पार्टी में एक खुफसूरत लड़की को देखते हैं जिसका नाम कोनी होता है तबी एक आदमी वहाँ आता है जिसका नाम क्लिपर्ड होता है वहाँ पर उन दोनों की मुलाकात होती है और ये मुलाकात शादी में बदल जाती है पर उसे नीचे उतारा जाता है, तब हम देखते हैं, उसके कमर के नीचे का पूरा हिस्सा काम नहीं कर पा रहा है, उसके बाद ये देखकर कोनी खुश होती है कि आखिर वो जिन्दा तो है, तब ही हम देखते हैं कि क्लिपार्ड एक गन से अपने आपको मालने ही वाला होता है, तब ही वहां कोनी आ जाती है, और कहती है, ऐसा मत करो, मैं हमीशा तुम्हारे साथ रहूंगी, उसके बाद हमें एक लड़का दिखाया जाता है, जो अपनी मंगेतर को खत लिक रहा था, उसका नाम ऑलिवर था, उसके बाद वो क्लिपार्ड के पास पहुशता है, और उसस काम मांगता है, क्लिपार्ड उसे काम दे देता है, उसके बाद हम देखते हैं, जब क्लिपार्ड को उसकी नोकरानी नहला रही होती है, तब वो क्लिपार्ड से कहती है, कोनी अच्छी लड़की नहीं है, उसने सिर्फ तुम्हारे पैसों के लिए तुमसे शादी की है, ये उसके बाद कोनी चाबी के बहाने ओलिवर के पास आती है तब ओलिवर कहता है कि आपको यहाँ आने की जरूरत नहीं थी उसकी गुसे भरी आवाज सुनकर कोनी भी गुसा हो जाती है और वहाँ से चली जाती है अगले दिन ओलिवर कोनी को खत लिखता है और अपनी हरकत की मा तब ही वहाँ बारिश होने लगती है, जिसकी वजह से कोनी ओलिवर के घर ही रुख जाती है। उसके बाद कोनी अपने घर आ जाती है जब कोनी और क्लिपाड एक साथ सो रहे थे तब कोनी उसके साथ कुछ करना चाहती थी पर क्लिपाड का कमर से नीचे का पूरा पोर्शन एक दम बेकार पड़ गया था जिसकी वजह से कोनी प्यासी ही रह रही थी इसलिए क्लिपाड भ चूजा चाहिए तब उलिवर अपने घर से एक चूजा लेकर आता है क्योंकि उलिवर चिडिया संभालने का ही काम करता था कोनी उलिवर के हाथों से चूजा पकड़ते समय उसके हाथों को सहलाने लगती है कोनी उस चूजे को हाथ में पकड़ कर रोने लगती है तब उलि जैसे अपने ही नोकर के साथ कोनी अपनी प्यास बुजाती है, क्योंकि उसका पती उसके साथ कुछ भी नहीं कर पा रहा था, उसके बाद जब कोनी अपने घर जाती है, तब कोनी कहती है, क्या तुम ये करके खुश हो, ओलिवर कहता है, हाँ मैं बहुत खुश हूँ, मैं उस नोकरानी का पती था उसके बाद फिर एक दिन कॉनी को Oliver की याद आने लगती है और कॉनी से रहा नहीं जाता है उसके बाद कॉनी दोड़ते हुए Oliver के पास जाती है और दोनों फिर से अपनी घपागब शुरू कर देते हैं अगले दिन हम देखते हैं क्लिपाड के घर पार्टी चल रही होती है, जहां कोनी का दोस्त डकेन भी आता है, कोनी और डकेन दोनों एक साथ डांस करने लगते हैं, तब वो कोनी से कहता है, तुम इतनी खुबसूरत हो, तुम ऐसे पती के साथ कैसे रह रही हो, कोनी उसकी बात पर ध्यान नहीं देती, कि तुम्हारा बच्चा किसका हो, बस वो तुम्हारा होना चाहिए, क्योंकि मैं ये नहीं कर सकता, इसलिए अगर तुम किसी और से भी प्रेगनेट होती हो, तो भी मैं खुश हूं, तब अगले ही दिन कोनी देखती है कि वो प्रेगनेट है, क्योंकि उसके अंदर Oliver का बच जाती है तब Oliver उसे धक्का लगाता है तब उसकी थोड़ी तबियत खराब हो जाती है तब कोनी कहती है हमें डॉक्टर को बुलाना चाहिए क्लिपाट कहता है कि रहने दो वो एक महज नोकर है पर कोनी Oliver के पास दोड़ कर चली जाती है तब Oliver कहता है कि कि तुमने सिर्फ मेरा इस्तमाल किया क्योंकि तुम्हें बच्चा चाहिए था कोनी कहती है ऐसा नहीं है मैं तुमसे प्यार करती हूँ तब अगले दिन हम देखते हैं क्लिपाट एक पार्ट ही रखता है कोनी के प्रेगनेंट होनी की खुशी में तब क्लिपाट की नोकराणी उसे सब सच बता देती है कि कोनी के पेट में आपके नोकर Oliver का बच्चा है तब क्लिपाट और कोनी में बहस होती है और कोनी उस नोकराणी से मिलती है तब कोनी कहती है तुम्हें किसने बताया कि ये बच्चा Oliver का है, क्या Oliver ने तुम्हें ऐसा कहा, तब कोनी रोने लगती है और कहती है मैं Oliver से प्यार करती हूँ, उस नोकरानी से उसका दर्द देखा नहीं जाता क्योंकि उसने भी अपने पती को खोया था, तब वो नोकरानी कह जल्दी जाओ, नहीं तो तुम्हारा पती Oliver को मार देगा। उसके बाद कोनी भागते हुए Oliver के पास जाती है, जहां वो देखती है कि वहाँ पर Oliver नहीं है, तब वो परिशान होकर वहीं रोने लगती है, तब ही वहाँ Oliver आ जाता है और वो उसके गले लग जाती है। उसके बाद कोनी क्लिपार्ट से डिवोर्स मांगती है, तब क्लिपार्ट और Oliver के बीच में चगड़ा हो जाता है। उसके बाद Oliver और कोनी वो घर छोड़कर वहाँ से बहुत दूर चले जाते हैं। और कुछ इस तरीके से ये प्यार भड़ी स्टोरी यहीं पर खत्म हो जाती है। दोस्तों अगर मूवी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट में बताए कि क्या कोनी ने अपने अपाहिस पती को छोड़कर सही किया। हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई